नमस्कार, एक नए स्पेशल कंटेंट के साथ स्वागत है आपका अपने चैनल jaaneanjaanetathya में। आज हिंदी पत्रकारिता दिवस है और आज के वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल SUBSCRIBE करें, बेल आइकन प्रेस करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए ऑल पर क्लिक करना न भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हिंदी पत्रकारिता के इतिहास में आज का दिन वह यादगार दिन है जब हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था। यूं तो भारत में सत्रह सौ अस्सी में ही पत्रकारिता की नींव पड़ चुकी थी, जब अंग्रेजी का पहला समाचार पत्र कलकत्ता गैजेट प्रकाशित हुआ था। धीरे धीरे आगे चलकर बांग्ला और फारसी भाषा में भी समाचार पत्र प्रकाशित होने शुरू हो गए थे, किंतु अभी भी हिंदी पत्रकारिता जैसी चीज़ का दूर दूर तक कोई नामो निशान न था। इस कमी को दूर करने के लिए जो व्यक्ति आगे आए वो थे कानपुर निवासी पंडित जुगल किशोर शुक्ल, जो पेशे से एक वकील भी थे। उनके निरंतर और अथक प्रयासों का परिणाम यह हुआ कि तीस मई अठारह सौ छब्बीस को तत्कालीन कलकत्ता के कोलू टोला मोहल्ले के अमरतल्ला गली से Udant Martand नामक हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र प्रकाशित हुआ। इसके पहले अंक की कुल पाँच सौ प्रतियां छापी गई, लेकिन अभी भी इसके रास्ते में बहुत दिक्कतें थी। एक तो कलकत्ते में हिंदी भाषी बहुत कम थे, दूसरी सबसे बड़ी कठिनाई यह थी कि तत्कालीन ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार अंग्रेजी के अखबारों को कई सुविधाएं तो देती थी, लेकिन लाख कोशिशों के बाद भी Udant Martand को यह सुविधा हासिल नहीं हो सकी। नतीजा यह हुआ कि यह समाचार पत्र बमुश्किल डेढ़ साल तक चल सका और आखिरकार चार दिसंबर अठारह सौ सत्ताईस को बंद हो गया। समाचार पत्र तो बंद हो गया, लेकिन इसने भारत में हिंदी पत्रकारिता के नींव तो रख ही दी थी, जिसका परिणाम आगे चलकर हमें हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र पत्रिका, सरस्वती, इंदु, हिंदुस्तान, दैनिक भास्कर, आज और वर्तमान जैसे कई समाचार पत्रों के प्रकाशन के रूप में देखने को मिला। शुरुआती दौर में हिंदी पत्रकारिता मूलतः अपने स्वरूप में साहित्यिक पत्रकारिता ही कही जा सकती है, किंतु उन्नीस सौ बीस के बाद हिंदी पत्रकारिता ने राजनीतिक चेतना को भी अपने कलेवर में समेटा।
फिर वह दौर आया जब हमारा देश आज़ाद हुआ और देश एक नए रास्ते पर आगे की ओर अपने कदम बढ़ाए। लेकिन काफ़ी समय बीत जाने के बाद भी हिंदी पत्रकारिता को एक आला मुकाम हासिल नहीं हो सका। आज से महज तीस वर्ष पहले तक देश के शीर्ष पांच अखबारों की बातें करें तो पांच में से केवल एक समाचार पत्र हिंदी का हुआ करता था, लेकिन आज पांच में चार समाचार पत्र हिंदी के हुआ करते हैं। और इतना ही नहीं, हिंदी पत्रकारिता में हिंदी भाषी क्षेत्रों का भी दखल बढ़ा है। आज का दौर सूचना प्रौद्योगिकी, सूचना क्रांति का दौर है। दुनिया हमारे और आपकी पहुंच के लिए महज एक क्लिक की दूरी पर है। हिंदी पत्रकारिता ने भी बदलते परिदृश्य को समझा है और इस अनुरूप उसने स्वयं को भी ढाला है और अपने में अपेक्षित परिवर्तन लाने का भी प्रयास किया है। इसका परिणाम यह हुआ है कि हिंदी पत्रकारिता का दायरा बढ़ा है। यह दायरा इसकी पहुंच का भी है और इसकी विषय वस्तु का भी है। इस प्रकार हम देखते हैं कि किस तरह हिंदी पत्रकारिता ने भारत में शुरुआत की और आज एक ख़ास मुकाम तक पहुंच चुका है, जहां वैश्विक स्तर पर हिंदी पत्रकारिता नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है। आने वाले दिनों में हिंदी पत्रकारिता के स्वर्णिम भविष्य की मंगल कामना के साथ मैं आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। बहुत जल्द मैं हाजिर होऊंगा आपके लिए एक नई वीडियो, कुछ नई बातें लेकर। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और अधिक से अधिक धन्यवाद।